Hello everyone, welcome to my YouTube channel Yash ki craftshala. और आज हम लोग बनाएंगे ये वाला कर्टन। तो इसके लिए मैंने लिया है ग्रीन कलर का वूल, जो मैंने फाइव वुलन थ्रेड लिए हैं और इसको कुछ इस तरीके से ऐसे मोड़ना है। फिर ये धागे की सहायता से इसको फिक्स कर देना है कुछ इस तरीके से। उसके बाद हमको करना है सेम प्रोसीजर नेक्स्ट साइड में, कुछ इस तरीके से ऐसे ही मोड़ना है सेम, और धागे से फिर से हमको इसको सिक्योर कर लेना है। एक्स्ट्रा वूल को हमको कट कर लेना है। ये ये देखिए कुछ लीफ के जैसा हमको शेप मिल गया है और सेम ऐसी हमको और बनाना है। रुक जाओ, एक बार और बना कर दिखाती हूँ मैं आपको। कुछ इस तरीके से मोड़ना है, वापस से अपन को जो थ्रेड है उससे सिक्योर करना है और फिर उसके बाद हमको सेम प्रोसीजर दूसरे साइड रिपीट करना है कुछ इस तरीके से। ये देखिए, और ये हमारा फिर से हमको सिक्योर करना है थ्रेड से। इसके बाद में हमको एक्स्ट्रा जो ऊल है उसको कट कर लेना है और ये हमारा फिर से बनकर रेडी है। ऐसे मैंने बहुत सारे बना लिए हैं। ये देखिए मैंने दो कलर वाले ग्रीन में बनाया है, ये थोड़ा सा लाइट शेड और डार्क शेड में। और इसके बाद हमको बनाना है ये फ्लावर। तो मैंने लिया है पिंक कलर का ऊल और ये हमारा छोटू सा कार्डबोर्ड है। तो इसको भी टोटल हमको राउंड राउंड करना है sixty five times, round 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 <laughs> ऐसे करते जाना है। उसके बाद में हमको इसको बीच से बांधना है। ये निकलने का कोशिश तो मैं कर रही थी लेकिन निकला नहीं, तो मैं सोची इसको काट ही देते हैं। <laughs> हाँ, इसके बाद इसके बीच को अपन को बांधना है और इसके इसको अच्छे से सिक्योर करना है और इसके लास्ट एंड को हमको कट कर लेना है। अब इसके बाद हमको इसको थोड़ा सा सेट कर लेना है, आगे पीछे ऊपर नीचे घुमा घुमा कर उंगलियों से इसको सेट कर लेना है। अब हमारा इसको शेप देने का टाइम आ गया है, तो हमको इसको शेप देना है फ्लावर का। तो जितना भी एक्स्ट्रा वूल है उसको हमको कट कर लेना है, एक सुंदर सा फ्लावर इसको बना देना है हमको। और इसके बाद में मैंने पूरे सभी जो एक्स्ट्रा वूल है उसको कट कर लिया है, इसको एक शेप दे दिया है। ऊपर साइड को भी थोड़ा सा कट किया है और नीचे वाले लेयर को भी मैंने थोड़ा सा कट कर लिया है। और ये हो गया है हमारा फ्लावर बन के रेडी। अब इसके पीछे में हमको ग्रीन कलर का कुछ बनाना है, तो मैंने ऐसे लिया है, फिंगर से ही मैंने इसको बना दिया है। ट्वेंटी थ्री टाइम्स राउंड किया है जो ग्रीन कलर का ऊन है उसको। और एक्स्ट्रा ऊन को कट करने के बाद छोटू सा ऊन और मैंने लिया है और इसको बीच से हमको बांधना है और टाइटली सिक्योर करना है बल लगाकर <laughs> कुछ इस तरीके से। और इसके बाद में हमको इसके दोनों एंड को कट कर लेना है। अब इसको भी सेम फ्लावर के जैसे हमको थोड़ा सा सेट कर लेना है।
और देखते हैं हमको फ्लावर को लगाकर कुछ इस तरीके से लग रहा है ना प्यारा। अब कहाँ गया भैया पॉम पॉम, आ जाओ, भाव मत खाओ। <laughs> तो ये मैंने पॉम पॉम बनाया था। अगर आपको पॉम पॉम का वीडियो चाहिए तो मेरे चैनल पर ऑलरेडी डला हुआ है, तो आप ये पॉम पॉम बना सकते हैं। और ये क्या है, हमको वापस से अपन को सुई धागा से सिक्योर करना है। अब हमको सिर्फ क्या करना है, ग्रीन वाला जो ऊन है उसको कट कर लेना है कुछ इस तरीके से। सभी को हमको एक बराबर शेप में ला देना है। सबको जिसने भी एक्स्ट्रा जो वूल है उसको हमको कट कर लेना है। अब ये हमारा मेन फ्लावर बन के रेडी। अब सबको हमको क्या करना है, हैंग करना है, टैसल बनाना है। तो सब आ गए भैया, चलो सुई धागा में आते जाओ। तो मैंने सबसे पहले ये फ्लावर डाला है और इसके पीछे साइड को हमको थोड़ा ज़्यादा सिक्योर करना है। ये हमारा फ्लावर में गया और कैसे सिक्योर करना है कुछ इस तरीके से, ताकि जब हम लोग इसको लटकाएंगे, हमारा ये लटकन बनकर जब रेडी रहेगा तो ये एक साइड ना हो, बीच में रहे। तो कुछ इस तरीके से सिक्योर करना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उसके बाद अगर हम इसको अच्छे से सिक्योर नहीं करेंगे ना तो वो थोड़ा सा तिरछा जैसे हो जाता है। कुछ देखना, मैं आपको दिखा रही हूँ। ये जो भी है एक्स्ट्रा ऊन उसको ऐसे निकालना है। अभी देखो ऐसे दिखना चाहिए ऐसे, तब आपका जब बनाओगे तो बहुत अच्छा लगेगा। तो मैंने सभी में जो ये वाला ग्रीन है वो सब में टू डाला है, उसके बाद में हमको जो बाकी है वो डालते जाना है। तो मैंने टोटल ये वाला जो ग्रीन है उसको ट्वेल्व यूज़ किया है और उसके बाद वाले मैंने इलेवन, उसके बाद वाले मैंने टेन ऐसे यूज़ किया है। अगर मान लीजिए कहीं पर भी मैं जब लटकाती हूँ तो थोड़ा सा थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होता है तो मैं उसके हिसाब से उसको एडजस्ट कर लेती हूँ। ये आपके ऊपर टोटली डिपेंड करता है कि आप कहाँ पर इसको बना रहे हैं, आपको लेंथ कितना लेना है, कितने डिस्टेंस में इसको रखना है। तो ये देखिए हमारा बन के रेडी हो गया है और हम इन सबको कहाँ पर लटका दिए हैं, खिड़की पे। ये देखिए फ्लावर कितना प्यारा लग रहा है ना।
हाँ मम्मा, ये तो बहुत प्यारा लग रहा है। और आप तो रात को भी वीडियो रिकॉर्ड करते रहते हो और रात को सोने भी नहीं देते हो।
कोई बात नहीं बेटा, कुछ ही दिन रिकॉर्ड करना है। <laughs> ठीक है, तो ये हमारा इसको लटकाने के लिए मैंने चोटी बनाया है। तो मैंने फाइव फाइव उलन थ्रेड लिए हैं। मैं फाइव इस कारण से ले रही हूँ क्योंकि ये वाला जो वूल है वो थोड़ा सा ज़्यादा मोटा है बाकी से, इस कारण से मैं इसके फाइव ले रही हूँ। अगर आपका वूल थोड़ा सा जा पतला है तो आप ना सिक्स सेवन भी ले सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से हमको चोटी गूँथना है, ये और ये और ये और ये, और जब भी बढ़ाना रहे तो कुछ इस तरीके से खींचना है। बढ़ाने के बाद हमको फिर से वापस अपने काम में लग जाना है <laughs> इन चोटी गूँथने में। और ऐसे ही मैंने पूरे चोटी गूँथ लिया है, दोनों एंड को बांध दिया है और एक्स्ट्रा उल को कट कर लिया है। अब इसमें हमको लगाना है अपना लटकन। तो ये हमारा गया चोटी, इसके में लिए हमने लटकन और ऐसे हमको सिलते जाना है थोड़े थोड़े डिस्टेंस में। डिस्टेंस कितना लेना है ये आप खुद डिसाइड कर सकते हैं। मैंने फोर उंगली के हिसाब से लिया है।
मैं ऐसे ही लेती हूँ क्योंकि मुझे यही ठीक लगता है। तो कुछ इस तरीके से मैंने सिक्योर किया है। एक्स्ट्रा उनको हमको कट कर लेना है। फिर से वापस ये देखिए, और उसके बाद में मैंने और जो है उसको सेम ऐसी ही, इसमें जो ग्रीन वाला है मैंने थोड़ा सा कम रखा है, एक कम करते गई हूँ मैं जो पहले वाला था उससे। और कुछ इस तरीके से हमारा बनकर रेडी है। और देखना हमारे पास भौरे भी आ रहे हैं, ये देखा <laughs> उनको लगा कि ये रियल फ्लावर है। तो कुछ इस तरीके से हमारा बनकर रेडी है। बेबी देखो बेटा, बन गया हमारा कर्टन।
वाह मम्मा जी, ये तो बहुत प्यारा लग रहा है। लंबा से छोटा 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 हो गया है। और आपको ऐसी और वीडियो देखना है तो मम्मा के यूट्यूब चैनल Yash ki craftshala को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। तब तक के लिए बाय बाय, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में।